पतना कोलकाता एक्सप्रेस ट्रेन में अपराधियों ने चिंतई की घटना को दिया अंजाम यात्रियों से मोबाइल फोन अन्य सामान लेकर हुए फरार बीती रात पटना से कोलकाता जाने वाली पटना कोलकाता एक्सप्रेस ट्रेन के जनरल बोगी में अपराधियों ने यात्रियों से चिंतई की घटना को अंजाम दिया घटना बाद मोकामा रेल खंड के शहरी हॉल्ट के पास की बताई जा रही है घटना के बाद यात्रियों ने मोकामा रेल थाने में मामला दर्ज कराया है इस बीच करीब आधे घंटे तक ट्रेन मोकामा में खड़ी रही जियारपी ने यात्रियों के बयान पर मामला दर्ज कर लिया है यात्रियों ने बताया कि ट्रेन जैसे ही बार से खुली कुछ अपराधी गार्ट के बगल वाले जनरल बोगी में सवार हो गए और यात्रियों से मोबाइल फोन तथा पस छीनने लगे कुछ यात्रियों से मारपीत भी की गई मोबाइल फोन और पस लेकर अपराधी बार के शहरी होल्ट के पास वैक्यूम कर ट्रेन को रोप दिया और वहां से उतर भाग गए घटना कर, सूचना मिलने के बाद रेल महकमे में हरकम सा मच गया मोकामा आरपीफ और जियारपी पुलिस घटना की सूचना मिलने के बाद देर रात तक बार और शहरी होल्ट के बीच छापा मारी अभियान चलाती रही लेकिन कोई काम्याभी नहीं मिली ब्रज केशोर पिंकू के साथ पंकज कुमार की रिपोर्ट